यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood Studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। स्वदर्शन चक्र की महिमा व इसका वर्णन भारत के शास्त्रों में है। मंदिरों में भी विष्णु जी व देवियों के हाथ में स्वदर्शन चक्र दिखाया जाता है। ऐसा भी वर्णित है कि श्री कृष्ण जी ने इसी शस्त्र द्वारा अनेक पापात्माओं का संहार किया था। परंतु स्वदर्शन चक्र से तात्पर्य क्या है, इसकी महत्वता क्या है, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा इसी विस्तार को समझेंगे। और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 18 सितंबर 75 के महावाक्यों के बारे में, जिसका टॉपिक है माया के चक्करों से परे स्वदर्शन चक्रधारी ही भविष्य में छत्रधारी। फिर सब परमात्मा कहते हैं कि आज परमात्मा सब ब्राह्मण बच्चों के वर्तमान और भविष्य दोनों को देख हर्षित हो रहे हैं। हर एक स्वदर्शन चक्रधारी सो छत्रधारी है, वर्तमान चक्रधारी और भविष्य में छत्रधारी। चक्रधारी नहीं तो छत्रधारी भी नहीं। फिर सब स्वदर्शन चक्र और छत्र, इन दोनों को थोड़ा स्पष्ट करें।
संगम युग पर जब परमात्मा हम सबको आत्मा का ज्ञान देते हैं, तो उस ज्ञान का जब हम सुमिरन करते हैं और उसमें भी विशेष आत्मा का, स्व का दर्शन करते हैं कि आत्मा इस सृष्टि चक्र के अंदर कैसे अनादि स्वरूप से आदि काल में सतयुग के अंदर आई, फिर उसने कैसे पुनर्जन्म लिए, कैसे पार्ट प्ले किए, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग, और उसमें उसने कितने श्रेष्ठ हीरो पार्ट बजाए।
हाँ जी। जी।
तो जब हम कलयुग के अंत में पहुंचते हैं, पार्ट बजाते बजाते आत्माएं अंतिम समय में आती हैं, तब परमात्मा इस सृष्टि पर अवतरित होकर के अपने बच्चों को पूरे चौरासी जन्मों का ज्ञान देते हैं।
जी।
और उस ज्ञान का जब हम आत्माएं चिंतन करती हैं, सुमिरन करती हैं कि मैं क्या था, क्या बना, तो वो ज्ञान का चिंतन, स्व का दर्शन ही स्वदर्शन चक्र है।
जी।
ये चक्र जैसे रिपीट होता है, तो ऐसे ही जब हम इस समय स्वदर्शन चक्र रिपीट करते हैं तो हमें स्मृति आती है कि मैं सतयुग में छत्रधारी था।
और पुनर्जन्म लेते लेते अभी अंतिम समय में आया हूँ और इस समय स्वयं परमात्मा हमें इस चक्र का ज्ञान दे रहे हैं।
जी।
तो जब हम चक्रधारी बनते, माना इस समय हम सुदर्शन चक्र को बार बार स्मृति में लाते हैं, तो जो हमारे आदि संस्कार हैं वो इमर्ज होते हैं, जो सतयुग के संस्कार हैं।
जी।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं संगम युग पर स्वदर्शन चक्र फिराते हैं, उसकी स्मृति में रहते हैं, उतना उनके दिव्य संस्कार बनते जाते हैं।
जी।
तो स्वदर्शन चक्रधारी आत्मा ही भविष्य में छत्रधारी माना विश्व पर राज्य करने वाली बनती है। तो वो राज्य पद, ऊंच पद प्राप्त करने के लिए परमात्मा इस समय हम सबको स्वदर्शन चक्रधारी बनाते और भविष्य में हम छत्रधारी बनकर पूरे विश्व पर राज्य करते हैं।
बस अब परमात्मा कहते हैं कि जिन बच्चों का इस संगम युग का यह थोड़ा सा अमूल्य समय निरंतर सदाकाल चक्र चलता रहता है, अर्थात अविनाशी चक्रधारी हैं, वही आत्माएं सदाकाल छत्रधारी बन सकती हैं। चक्रधारी बनने वाली आत्मा सदा माया अधिकारी होगी। माया अधिकारी आत्माएं ही परमात्मा के बेहद वर्षे की अधिकारी बनती हैं, अर्थात स्वदर्शन चक्रधारी सो छत्रधारी बनती हैं। सदैव चक्र और छत्र दिखाई देता है।
तो वर्तमान समय हम सबको स्व का बार बार दर्शन करना है और उसी स्मृति स्वरूप में रहना है कि मैं आत्मा कैसे इस चक्र में आई, मेरा अनादि स्वरूप कितना पवित्र है, शुद्ध है।
जी।
जब हम परम धाम घर में हैं, फिर सृष्टि चक्र में आए तो आदि स्वरूप हमारा कितना पवित्र है, शुद्ध है, प्रकृति सतो प्रधान है, आत्मा संपूर्ण पावन है। और फिर वो स्टेज धीरे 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 नीचे उतरी, सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग का हमने चक्र लगाया। और इस समय परमात्मा हम सबको फिर से वो स्मृति जो दिला रहे हैं उसको बार बार स्मृति स्वरूप में लाना है कि मैं ये था। तो इस समय हम माया पर जीत प्राप्त करने वाले मायाधारी बन जाते हैं। जैसे माया पर जीत हो जाती और जितनी हमारी माया पर जीत होती है ना, विकारों पर हम जीत प्राप्त कर लेते, उतना हमारा भविष्य जो राज्य पद है वो निश्चित हो जाता है।
जी। हम्म।
छत्रधारी हम बनने के अधिकारी बन जाते हैं। परमात्मा हम सबको कहते हैं जितना इस समय उतना भविष्य में, कि इस समय जिस स्वरूप में परमात्मा हमें स्थित करना चाहते हैं, हमारा वो पवित्र स्वरूप, आदि स्वरूप जो आदि काल का था, उस स्वरूप में स्वदर्शन चक्र फिराते फिराते जब आत्मा स्थित हो जाती है, स्मृति बन आ जाती है कि मैं ही ये था और मुझे फिर से बनना है, तो वो संस्कार इमर्ज हो जाते हैं।
जी। जी। हाँ जी।
तो जो संगम युग पर चक्रधारी हैं, स्वदर्शन चक्र फिराते हैं, उसकी निरंतर स्मृति में रहते हैं, वो एक ओर माया पर अर्थात विकारों पर जीत प्राप्त कर लेते और दूसरी ओर उनके सामने अपना भविष्य पद सदा स्मृति में रहता है और ऐसे लगता है कि मैं आज ये हूँ, कल ये बनूंगा।
जी।
तो दोनों स्मृतियाँ सदा स्मृति में रहती हैं।
हम्म। जी। परमात्मा कहते हैं कि चक्रधारी आत्मा की निशानी क्या दिखाई देगी? अपनी निशानी आप सबने देखी है। चक्रधारी अब भी लाइट के छत्रधारी दिखाई देंगे। चक्र की निशानी लाइट का चक्र दिखाई देगा। ऐसा चक्रधारी सदैव माया के अनेक प्रकार के चक्रों से मुक्त होगा।
जब आत्मिक स्वरूप में हम स्थित होकर के अपना दर्शन करेंगे, आत्मचिंतन करेंगे, तो शुद्ध संकल्पों में रहने से जितना हम अपने पवित्र और शुद्ध संकल्पों में रमण करते हैं, उतना एक लाइट का चक्र, पवित्रता का चक्र तैयार होता है।
जी।
जैसे हमारे धर्म आत्माओं के, धर्म पिताओं के चित्रों के चारों ओर एक लाइट का प्रभा मंडल दिखाते हैं, आभा मंडल जिसको हम कहते हैं, वो लाइट का चक्र है। आत्मा के शुद्ध संकल्पों से निर्मित वाइब्रेशन से बना हुआ चक्र, वो पवित्रता का चक्र है, वो लाइट का चक्र है।
जी।
तो जितना आत्मा अपने स्वस्वरूप में स्थित है इस समय, उतना उसके चारों ओर एक पवित्रता का आभामंडल है, वही लाइट का चक्र है।
जी।
तो जितना वो चक्र अर्थात छत्र के रूप में वो चक्र घूमता रहता है, उतना उसका भविष्य पद उसी आधार से निश्चित होता है।
हाँ जी। जी। जी।
तो वर्तमान समय परमात्मा हमको कहते हैं, ये लाइट का चक्र स्वदर्शन चक्रधारी आत्मा के चारों ओर छत्र के रूप में रहता है।
हम्म।
और ऐसी छत्रधारी जो लाइट के छत्र को धारण करती है, वो भविष्य छत्र का मना विश्व राज्य का अधिकार प्राप्त कर लेती है।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि जैसे अपनी देह की स्मृति से अनेक व्यर्थ संकल्पों के चक्र से, लौकिक और अलौकिक संबंधों के चक्र से, अपने अनेक जन्मों के स्वभाव और संस्कारों के चक्र से और प्रकृति के अनेक प्रकार के आकर्षण के चक्र से वह सदैव मुक्त होगा। सिवाय स्वदर्शन चक्र के वह और कोई चक्र में आ नहीं सकेगा। अन्य आत्माओं को भी बाप से प्राप्त हुई शक्तियों द्वारा अनेक चक्करों से सहज ही छुड़ा देगा।
वर्तमान समय कई प्रकार के चक्रों में आत्माएं फंसी हुई हैं।
जी।
कोई देह के, कोई संबंधों के, कोई प्रकृति के, भिन्न भिन्न माया के चक्र चल रहे हैं और उन चक्रों में फंसी हुई आत्माएं दुखी हैं, अशांत हैं, खुद परेशान हैं, दूसरों को परेशान करते। लेकिन जब हम अपना स्व का दर्शन करते हैं, स्वचिंतन करते हैं, तो इन अनेक प्रकार के चक्रों से आत्मा मुक्त हो जाती है और जितना वो खुद मुक्त होती है वो दूसरों को भी मुक्त कर सकती है।
जी।
तो जब हम आत्मिक स्थिति में स्थित हैं, स्व को देखते हैं, स्वदर्शन करते हैं, अपने आदि और अनादि काल की स्मृति में रहते हैं, उतना माया का जैसे गला कट जाता है। अनेक प्रकार के चक्रों से आत्मा स्वतः मुक्त हो जाती है और जो जितना आत्मा मुक्त है उतना दूसरों को भी मुक्त कर सकता
जी। बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि माया के अनेक प्रकार के चक्करों की निशानी क्या होगी? जैसे चक्रधारी आत्मा लाइट के ताजधारी होगी और परमात्मा के वर्षे की अधिकारी होगी, वैसे माया के अनेक प्रकार के चक्कर में आने वाले की निशानी क्या होगी? जैसे उनके सिर पर लाइट का ताज है, वैसे उनके सिर पर अनेक प्रकार के विघ्नों का बोझा होगा, ताज नहीं। सदैव किसी न किसी प्रकार का बोझ उनके सिर पर अर्थात बुद्धि में महसूस होगा।
है। ये बोझ तो आत्मा के ऊपर जब वो व्यर्थ चिंतन चलता है, जब इधर उधर की बातें संकल्प में चलती रहती हैं, तो वही बोझ बन जाता है। और जो स्व का दर्शन कर रहा है, आत्मिक स्थिति में स्थित है, उसके ऊपर शुद्ध संकल्पों से लाइट का ओरा बन रहा है, ये छत्र बन रहा है और वो बोझ बन रहा है।
जी।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं कि इतने समय से तुम लोगों ने माया के चक्र में रह करके अपने ऊपर अनेक प्रकार के बोझ चढ़ा लिए, व्यर्थ के बोझ, कई प्रकार की जिन बातों का कोई हमसे लेना देना नहीं है, उनको सोच सोच करके हम अपने बुद्धि के ऊपर व्यर्थ संकल्पों का, व्यर्थ जवाबदारियों का बोझ लेते जा रहे हैं।
जी। हाँ जी।
लेकिन जब हम आत्मिक स्थिति में रह करके स्व का दर्शन करते हैं तो हमारे ऊपर वो बोझ नहीं रहता, हमारा छत्र तैयार हो जाता है। तो हम एक तरफ छत्रधारी आत्माएं हैं जो स्वदर्शन चक्र से लाइट का ताज तैयार करती हैं, छत्र तैयार करती हैं, और दूसरी तरफ आत्माएं जो व्यर्थ चिंतन करती हैं, पर चिंतन करती हैं, प्रकृति का चिंतन करती हैं, उनके ऊपर बोझ चढ़ता जाता है। उनके ऊपर जैसे चारों ओर बोझ का चक्र है, ऐसा बोझ के अंदर दबी हुई आत्माएं हैं।
हम्म।
और आजकल कलयुग में आप देखेंगे बहुत से बोझ, बहुत से व्यर्थ चिंतन का बोझ लेकर के लोग घूम रहे हैं।
जी।
चेहरे पर उदासी है, खुशी नहीं है, वो रौनक ही नहीं दिखाई देती, जैसे पता नहीं कहाँ से दबा हुआ व्यक्ति है, अनेक प्रकार के बोझ से।
हम्म।
और जो हल्के हैं, लाइट हैं, उनके ऊपर लाइट दिखाई देती है।
परमात्मा कहते हैं कि ऐसी आत्मा सदैव कर्जदार और मर्जदार होगी। उनके मस्तक पर, मुख पर सदैव क्वेश्चन मार्क होंगे। हर बात में क्यों, क्या और कैसे, यह क्वेश्चंस होंगे।
एक सेकंड भी बुद्धि एकाग्र अर्थात फुल स्टॉप में नहीं होगी। फुल स्टॉप की निशानी बिंदी होती है, अर्थात मनसा में भी बिंदु स्वरूप की स्थिति नहीं होगी। वाचा और कर्मणा में भी बीती सो बीती, नथिंग न्यू जो होता है वह कल्याणकारी है, ऐसा फुल स्टॉप अर्थात बिंदी लगानी नहीं आएगी।
एक तरफ ज्ञानी आत्माएं, एक तरफ अज्ञानी आत्माएं।
हाँ जी।
जो आज के संसार में व्यक्ति हैं वो कोई भी दृश्य को देखते हैं तो सोचने पर उतार हो जाते हैं, ये क्यों हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए, इसने ऐसा कैसे कर लिया, अनेक प्रकार के प्रश्नों की जाल खड़ी कर लेते हैं।
हम्म।
ज्ञानी आत्माएं सोचती हैं जो कुछ हो रहा है बना बनाया ड्रामा है, नथिंग न्यू, फुल स्टॉप लगा देते। परमात्मा चाहते हैं कि मेरे बच्चे अब माया के अनेक प्रकार की हलचल में प्रश्नात्मक बुद्धि न बनाएं, क्वेश्चन नहीं उठाएं, ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा क्यों किया जा रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए।
जी। जी।
तो अनेक प्रकार के प्रश्न उलझन में डालने वाले भारी कर देंगे।
जी।
और अगर फुल स्टॉप लगा दिया सेकंड में, जो हो रहा अच्छा हो रहा है, ड्रामा कल्याणकारी है, नथिंग न्यू, तो ये एकाग्रचित स्थिति बन जाएगी।
जी।
उस आत्मा को बोलो एक मिनट के लिए मन को एकाग्र कर लो, वो कहेगा ये तो बहुत चंचल है, एकाग्र नहीं होता।
हम्म।
और ज्ञानी तो आत्मा के लिए कहो तो एक सेकंड में मन को स्थिर कर सकता है, एकाग्र कर सकता है।
बिल्कुल।
तो ज्ञान ऐसी शक्ति है जिस शक्ति के आधार से हम हर दृश्य को, नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, फुल स्टॉप लगाना जानते हैं।
हम्म।
जिनके पास ज्ञान की शक्ति नहीं है वो क्वेश्चन पर क्वेश्चन अपने आप को भारी करते, और उनके साथ अगर कोई मिल जाता है, बैठ जाता है, तो अपनी कहानी सुनाना शुरू करते हैं और उसको भी भारी कर देते हैं।
हम्म।
तो ध्यान देने की आवश्यकता है कि अब वर्तमान समय प्रश्नों में उलझने की आवश्यकता नहीं है।
जी।
परमात्मा का ज्ञान इतना सुंदर है कि अगर इस ज्ञान का कोई सुमिरन करता है, कभी कोई क्वेश्चन उठता ही नहीं है।
बिल्कुल।
हर दृश्य में नथिंग न्यू।
हम्म।
जब कोई नई बात ही नहीं है तो प्रश्न करने की आवश्यकता क्यों है? कहते भी हैं बनी बनाई बन रही, अब कुछ बनने ना आई, चिंता ताकि कीजिए जो अनहोनी होई।
जी। बिल्कुल।
तो जो आज हम बहुत व्यर्थ बातें सोच रहे हैं वो हमारे ऊपर बोझ चढ़ता जाता है। जैसे कर्जदार बोझिल हो जाता है, जिसके ऊपर कर्ज बहुत होता है ना, उसको खुशी नहीं रहती, कर्ज मर्ज बन जाता है।
जी। हम्म।
ऐसे ही आत्माओं के ऊपर अब वर्तमान समय अनेक प्रश्नों का बोझ चढ़ता जा रहा है, जैसे कोई कर्ज चढ़ रहा है और वो आत्मा खुशी का और हल्केपन का अनुभव नहीं कर पाती है।
बिल्कुल भाई साहब, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है भाई साहब। और इसी के विस्तार में परमात्मा में बताते हैं कि ऐसी आत्मा हर संकल्प में सदा स्वयं से भी क्वेश्चन करती रहेगी कि क्या मैं सफलता मूर्त बन सकती हूँ, मैं सर्व के संपर्क में सफलता प्राप्त कर समीप आत्मा बनूंगी। मैं सर्व के स्वभाव संस्कारों में चल सकूंगी, सर्व को संतुष्ट कर सकूंगी। ऐसे अनेक प्रकार के क्वेश्चन स्वयं के प्रति भी होंगे और अन्य के प्रति भी होंगे। यह मेरे से ऐसे क्यों चलते, मुझे विशेष सहयोग क्यों नहीं मिलता, मेरा नाम मेरा मान क्यों नहीं होता। इसी प्रकार के अन्य के प्रति क्वेश्चन होंगे।
जब स्वदर्शन चक्र नहीं चला रहे हैं तो कमजोरियों के कारण अंदर आत्मा कमजोर है, तो सोच रही सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी, इसके साथ हम चल सकेंगे या नहीं चल सकेंगे, माया मुझे इतना हैरान क्यों कर रही है, अनेक प्रकार के प्रश्न मन के अंदर उलझते रहेंगे।
जी।
लेकिन अगर स्वदर्शन चक्रधारी है तो फुल स्टॉप लगता है, क्योंकि हम तो कल्प कल्प के विजयी हैं, विजय हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है, फिर कोई कमजोर संकल्प आएंगे ही नहीं। तो उनको बार बार क्वेश्चन उठेगा, जिनके पास परदर्शन है, दूसरे आत्माओं का दर्शन करते, खुद का दर्शन नहीं करते, उलझे हुए रहते हैं, प्रश्नों में मूंझते हैं। और जो स्वदर्शन चक्र करते हैं वो सेकंड में फुल स्टॉप लगा करके अपने विजय के नशे में रहते हैं।
जैसे इसमें एक और स्थिति आती है कि एक तरफ तो इंसान के मन में प्रश्न उभरते रहते हैं और दूसरी और ज्ञान की बातें भी, मतलब उन प्रश्नों के उत्तर भी मन में आते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो जो प्रश्न है वो बंद नहीं होते हैं।
उसका कारण है शक्ति की कमी।
जी।
अगर आत्मा शक्तिशाली है और उसने ज्ञान को अच्छी तरह से यथार्थ समझा हुआ है तो संगम युग कल्याणकारी, हमारा बाबा कल्याणकारी, समय कल्याणकारी, ड्रामा कल्याणकारी, मुझ आत्मा का कल्याण इस ड्रामा में होता ही नहीं, हो ही नहीं सकता।
जी। जी। जी।
भले कोई अकल्याण का दृश्य दिखाई भी दे रहा है, उसके पीछे भी कुछ कल्याण समाया हुआ है।
हम्म।
अगर इस ज्ञान को यथार्थ किसी ने समझा है तो चिंतन और चिंता से वो स्वतः मुक्त हो जाएगा।
जी।
इसलिए जो क्वेश्चन उठते हैं, ज्ञान होते हुए भी जो हलचल आती, उसका कारण है उसने ज्ञान को शक्ति के स्वरूप में यूज नहीं किया, उसको शक्ति बनाया नहीं है, उसकी गहराई में नहीं गया, उसका चिंतन नहीं किया।
जी। जी।
इसलिए एक तरफ उसके अंदर क्वेश्चन उठते हैं, दूसरी तरफ उत्तर दिखाई देते हुए भी फिर भी प्रश्न करता है।
हम्म।
इसलिए आवश्यकता है हम अपने जीवन में ज्ञान को उतारें, ज्ञान हमारे स्वरूप में आ जाए, और ज्ञान स्वरूप में आएगा तो कभी हलचल के प्रश्न उठेंगे ही नहीं।
बिल्कुल। वैसे परमात्मा कहते हैं कि एक तरफ जन्म जन्म का बोझ, दूसरी तरफ परमात्मा के बच्चे होने के नाते परमात्मा द्वारा प्राप्त हुए सर्व अधिकार का रिटर्न करने का फर्ज पालन न करने के कारण, अर्थात अपना फर्ज न पालन करने के कारण फर्ज के बजाय कर्ज बन जाता है। कर्ज का बोझ आत्मा की सर्व कमजोरियों के मर्ज के रूप में ले आता है।
जब हम पालना का रिटर्न नहीं करते जो परमात्मा के द्वारा हमें इतनी प्राप्तियां हो रही हैं, इतनी ऊंची पालना मिल रही है, हमारा भी फर्ज बनता है उनके ज्ञान को प्रत्यक्ष करने का। परमात्मा के द्वारा जो हमारी इतनी श्रेष्ठ पालना हुई है, इतनी श्रेष्ठ जीवन मिली है, तो हमारा फर्ज है हम अपनी ऐसी स्थिति बनाएं।
जी।
लेकिन अगर नहीं बना रहे हैं तो जैसे हम वो भी एक बोझ चढ़ा रहे हैं, कर्जा चढ़ रहा है।
जी।
एक तो पिछले जन्मों का कर्जा उतरा नहीं और वर्तमान समय इतना लेने के बाद हमने रिटर्न उसका नहीं किया, तो वो डबल बोझ चढ़ गया।
हाँ जी।
जिस पर बोझ चढ़ जाता है तो एकदम भारी हो जाता है, उसके चेहरे पर खुशी नहीं, रौनक नहीं, प्राप्तियों का नशा नहीं।
बिल्कुल।
तो परमात्मा कहते हैं ऐसी बोझ वाली आत्माएं जिन पर डबल बोझ चढ़ता जा रहा है, वो इस जीवन का आनंद नहीं ले सकती, खुशी का अनुभव नहीं कर सकती।
हम्म।
तो इसलिए आवश्यकता है कि हम अपने आप को ज्ञान स्वरूप बनाएं, ज्ञान को जीवन में उतारें।
हम्म।
ज्ञान जीवन में आ जाएगा तो ये सब बातें अपने आप समाप्त हो जाएंगी।
और इसलिए परमात्मा कहते हैं कि ऐसे डबल बोझ वाले स्वदर्शन चक्रधारी कैसे बन सकेंगे। एक तो है चक्रधारी, दूसरे हैं बोझधारी। ऐसे बोझ वाली आत्माएं डबल लाइट धारी कैसे बनेंगी? इसलिए उनकी बार-बार एक ही आवाज़ निकलती है कि अनुभव नहीं होता। सुनते भी रहते, चलते भी रहते, लेकिन प्राप्ति की मंजिल नज़र नहीं आती है। बड़ा मुश्किल है। ऐसी आवाज़ परमात्मा सुने और ऐसे बच्चों को देखे तो परमात्मा क्या करेंगे? मुस्कुराएंगे और क्या करेंगे?
क्योंकि वर्तमान समय ऐसे कई पुरुषार्थी हैं जिनको बहुत मेहनत लगती है।
हम्म।
इतनी सब प्राप्तियां होते हुए भी, इतनी ऊंची पालना, पढ़ाई सब कुछ मिलते हुए भी उनको बोझ का अनुभव होता है, भारीपन का अनुभव होता है। और बाबा के सामने बार बार आके कहते हैं मुझे अनुभव नहीं होता, मेरा योग नहीं लगता, मुझे खुशी नहीं होती, मेरे को ये होता है। तो बाबा भी मुस्कुराता है कि इतनी पालना दे रहे हैं, इतनी ऊंची पढ़ाई पढ़ा रहे हैं, इतना श्रेष्ठ संग मिला, परिवार मिला, फिर भी अगर अनुभव नहीं कर रहे हैं, फिर भी अगर योग नहीं लग रहा, फिर भी इस इतनी महान जीवन का अनुभव नहीं हो रहा है, तो ज़रूर कोई कर्जा है, कोई पिछला कर्जा है या वर्तमान पालना का रिटर्न नहीं दे रहे।
हम्म।
तो इसलिए बाबा मुस्कुराएगा कि इतना सब देने के बाद भी बच्चा तो कमज़ोर का कमज़ोर है।
हम्म। फिर सब परमात्मा कहते हैं कि फिर भी रहम दिल परमात्मा के संबंध के कारण बार-बार हिम्मत और उल्लास दिलाते रहते हैं कि तुम ही बच्चों ने अनेक बार विजय प्राप्त की है।
हिम्मत आपकी, मदद बाप की, फिर भी चलते चलो, रुको नहीं। कल्प पहले मुआफिक फिर से विजयी बन जाओ।
बाबा तो यही कहेगा, क्योंकि बाप है, रहम दिल है, बच्चों की मेहनत देख भी नहीं सकता, इसलिए हिम्मत दिलाता है, बच्चे आप ही तो विजयी बने थे, कल्प कल्प आपको ही मैंने बनाया था, आप क्यों निराश होते हो, क्यों उदास होते हो, बने थे फिर बन जाओगे।
जी। हम्म।
तो हिम्मत भी दिलाता है, शक्ति भी देता है, पालना भी देता है और कहता है बच्चे आप आगे बढ़ो, बीती को बिंदी लगाओ, फुल स्टॉप लगाओ और अपनी ऊंची स्थिति बना लो।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि सिर्फ एक सेकंड भी सच्चे दिल से सर्व संबंधों से याद करो तो उस एक सेकंड में मिलने की अनुभूति व प्राप्ति सारे दिन में बार-बार सब तरफ से दूर कर परमात्मा की तरफ आकर्षित करती रहेगी। भले कितने भी निर्बल हो, लेकिन एक सेकंड की याद इतना तो कर सकते हैं।
कोई बहुत कंप्लेन करता है तो बड़ी अच्छी युक्ति बाबा बता रहे हैं, सहज मार्ग है कि दिल से एक बार बाबा तो कहो।
जी।
बाबा के सामने बैठ करके अगर योग नहीं लग रहा है, निराश उदास नहीं हो, छोड़ नहीं दो, बैठ जाओ बाबा के आगे, बाबा मैं तुझे देखता रहूं। बाबा को देखते रहें, बाबा की दृष्टि लेते रहें और वो शक्ति अपने आप एक सेकंड में कमजोरी को समाप्त कर देगी।
जी।
इसलिए बाबा कहते हैं कि कोई भी बातें अगर कमजोरियां हैं, संस्कार हैं, उनको सोच सोच करके एकदम उदास निराश नहीं हो जाओ, छोड़ नहीं दो।
जी।
आप फिर से अभ्यास करो और बड़े सच्चे मन से, सच्चे दिल से एक सेकंड में बाबा कहो और अनुभव हो जाएगा।
और इसीलिए भाई साहब परमात्मा कहते हैं कि ऐसी निर्बल आत्माओं को एक सेकंड की याद रखने की हिम्मत के रिटर्न में परमात्मा हजार गुना मददगार बनेंगे। इससे सहज और क्या करेंगे? या आपकी तरफ से योग भी परमात्मा ही लगाए। नाजुक बच्चे हैं ना, नाजुक बच्चे बाप से भी नाज करते हैं, इसलिए नाजयुक्त नहीं बनो, लेकिन राजयुक्त और युक्तियुक्त बनो। भाई साहब आज हमने महावाक्यों द्वारा स्वदर्शन चक्र के महत्व को समझा और इससे कैसे हम बोझ मुक्त हो सकें उस विधि को भी जाना। भाई साहब इस स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि जो मनुष्य आत्मा वर्तमान संगम युग के समय स्वदर्शन चक्रधारी बनती है, वही भविष्य में छत्रधारी और विश्व राज्य अधिकारी बनती है। परमात्मा ने बताया कि स्वदर्शन चक्रधारी आत्माओं की निशानी है कि उनके मस्तक पर सदा लाइट का चक्र नजर आएगा।
वह आत्मा सदा माया के विभिन्न चक्रों से पार व प्रकृति के विभिन्न आकर्षणों से पार सदा बिंदु स्वरूप की स्थिति में स्थित रहेगी। परमात्मा ने कहा कि हमें अब नाज युक्त नहीं परंतु राजयुक्त और युक्ति युक्त बनना है। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और Avyakt vaani के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, स्वदर्शन चक्रधारी कौन बनते हैं? जो इस संगम युग के अमूल्य समय को सफल करने में तत्पर रहते हैं। चक्रधारी आत्मा की निशानी, व्यर्थ संकल्प, लौकिक और अलौकिक संबंध, स्वभाव, संस्कार, प्रकृति के आकर्षण तथा माया के अनेक प्रकार के चक्रों से मुक्त होंगे। अपने फर्ज को नहीं निभाना भी कर्ज का कारण बन जाता है।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road तीन शून्य सात पांच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood Studio से संपर्क करें।